नमस्कार मित्रों, आइए आज हम लोग इतिहास विषय के अंतर्गत प्रश्नों को हल किया जाए। ये प्रश्न सिविल सेवा परीक्षाओं एवं टीजीटी टी तथा यूजीसी नेट और uphesc इतिहास विषय के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आइए बिना देर किए प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न है आज का, तेरहवीं शताब्दी में खराज क्या था? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, आप इन चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन का चयन करें। यह ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, आप जल्द से जल्द इसका आंसर तैयार करें। आपको समय दिया गया है कि आप इन प्रश्नों को जल्दी से जल्दी तैयार कर लें, जिससे आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, कृषि पर कर। तेरहवीं शताब्दी में जो खराज था वह कृषि पर कर था। प्रश्न संख्या दूसरा है, निम्नलिखित में से किसने अलाउद्दीन खिलजी के सेना नायक के रूप में कार्य नहीं किया? सही ऑप्शन का आप चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, खिज्र खान। प्रश्न संख्या तीसरा है, निम्नलिखित में से किस स्रोत से हमें सिंध का विस्तृत वृत्तांत प्राप्त होता है? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, आप इन चार ऑप्शन से सही ऑप्शन का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, चचनामा से हमें सिंध का विस्तृत वृत्तांत प्राप्त होता है। चौथा प्रश्न है, संस्कृत स्रोतों से संग्रहित तिब्ब सिकंदरी का विषय था। आप इन चारों ऑप्शन से सही उत्तर का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, आयुर्विज्ञान। तिब्ब सिकंदरी का जो विषय था वो आयुर्विज्ञान से था और इसकी रचना सिकंदर लोदी ने करवाया था। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या पाँच है, ससगनी जो चांदी का एक छोटा सिक्का था जो बराबर था। चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, इन चार ऑप्शन में से आप सही ऑप्शन का चयन करें। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन बी, छः जीतल के बराबर एक ससगनी जो चांदी का सिक्का होता था। यह सल्तनत काल में प्रचलित था और इसको प्रारंभ करने का श्रेय फिरोज शाह तुगलक को है। आइए अगला प्रश्न संख्या छः है, निम्न सुल्तानों में से किसे खलीफा से सैयद उस सलातीन की पदवी प्राप्त हुई थी? इन चार ऑप्शन से आप सही ऑप्शन का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक को खलीफा से सैयद उस सलातीन की पदवी प्राप्त हुई थी। प्रश्न संख्या सात है, दिल्ली सुल्तानों में से किनकी माता हिंदू थी? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, आप सही उत्तर का चयन कर लें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी सभी की। ये जो सुल्तान हैं नासरुद्दीन खुसरो, गयासुद्दीन तुगलक, फिरोज तुगलक, इनकी माताएं हिंदू परिवार से थीं। प्रश्न संख्या आठ है, किसने यह राय व्यक्त की कि महिलाओं को घर की चारदीवारी में रहना चाहिए और चरखा काटना चाहिए? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, आप सही ऑप्शन का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी अमीर खुसरो और इसामी की ये मान्यता थी कि इनका विचार था कि महिलाओं को घर की चार दीवारी के अंदर रहना चाहिए और चरखा काटना चाहिए। इन्होंने ऐसी राय व्यक्त किया था। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या नौ है, मोहम्मद गौरी की भारत विजय तथा नव स्थापित तुर्की सल्तनत के इतिहास का प्रत्यक्ष विवरण किस ग्रंथ से मिलता है? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, आप इन चार ऑप्शन से सही उत्तर का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी तबकात नासरी से मोहम्मद गौरी की भारत विजय तथा नव स्थापित तुर्की सल्तनत के इतिहास का प्रत्यक्ष विवरण मिलता है और तबकात नासरी के लेखक मिन्हाजुल सिराज है। प्रश्न संख्या दस है, मध्यकालीन भारत में किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम होली खेली थी? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, आप इन चार ऑप्शन में से सही उत्तर का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए मोहम्मद बिन तुगलक। मध्यकालीन भारत का सर्वप्रथम वह शासक है, वह सुल्तान है जिसने हिंदुओं का प्रसिद्ध त्यौहार होली खेला था।
इस प्रकार मोहम्मद बिन तुगलक एक सहिष्णु सुल्तान था। प्रश्न संख्या ग्यारह है, निम्नलिखित में से किसे उर्दू शायरी का जनक कहा जाता है? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, आप इन चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी शमसुद्दीन वली। शमसुद्दीन वली को उर्दू शायरी का जनक कहा जाता है, जबकि अमीर खुसरो को खड़ी बोली हिंदी का जनक कहा जाता है। प्रश्न संख्या बारह है, दिल्ली के किस सुल्तान ने खाद्यान्न पर से जकात हटाया था? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, आप सही उत्तर का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी सिकंदर लोदी ने खाद्यान्न पर से जकात कर हटा लिया था। प्रश्न संख्या तेरह है, सर्वप्रथम भारत की कागज पर लिखी गई हस्तलिखित पुस्तक 1223-24 ईस्वी में कहाँ से उपलब्ध हुई थी? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, सही ऑप्शन का आप चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी गुजरात। गुजरात से सर्वप्रथम भारत की कागज पर लिखी गई हस्तलिखित पुस्तक प्राप्त हुई थी। प्रश्न संख्या चौदह है, निम्नलिखित में से किस एक सुल्तान के विरुद्ध हाजी मौला ने विद्रोह किया था? चार ऑप्शन आपके सम्मुख दिखाई दे रहे हैं, आप इनमें से सही उत्तर का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के समय में हाजी मौला का विद्रोह हुआ था। प्रश्न संख्या पंद्रह है, निम्न में से किस सुल्तान ने जैन संत जम्बू जी को भू अनुदान प्रदान किया था? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, आप सही उत्तर का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी ने जैन संत जम्बू जी को भू अनुदान प्रदान किया था। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या सोलह है, बंगाल के किस नवाब ने राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद हस्तांतरित किया?
चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, सही उत्तर का आप चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है बी मुर्शिद कुली खां। मुर्शिद कुली खां ने ढाका में अपने को असुरक्षित समझता था क्योंकि अंग्रेजों की गतिविधियां बढ़ती जा रही थी, इसलिए उसने ढाका से अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद हस्तांतरित कर दिया। प्रश्न संख्या सत्रह है, अंग्रेजों को शाही फरमान जारी करने वाला मुगल सम्राट कौन था? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, सही उत्तर का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी फर्रुखसियर। फर्रुखसियर ने अंग्रेजों को शाही फरमान जारी किया था। प्रश्न संख्या अट्ठारह है, रॉबर्ट क्लाइव को किसने स्वर्ग से उतरा सेनापति कहा था? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, सही उत्तर का आप चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए पिट ने रॉबर्ट क्लाइव को स्वर्ग से उतरा सेनापति कहा था। प्रश्न ये भी बनता है कि किसे स्वर्ग से उतरा हुआ सेनापति कहा जाता है, तो क्लाइव को। प्रश्न संख्या उन्नीस है, बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, सही उत्तर का आप चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है option B Hector Munro. Buxar के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करता था। प्रश्न संख्या बीस है, हैदराबाद स्वतंत्र राज्य की स्थापना किसने की थी? चार ऑप्शन आपके सम्मुख हैं, आप सही उत्तर का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए निजाम उल मुल्क ने हैदराबाद स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। उसने कमजोर मुगल साम्राज्य से हैदराबाद को स्वतंत्र कर लिया था। प्रश्न संख्या 21 और आज का अंतिम प्रश्न है, श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष किसने लगाया था? चार ऑप्शन आपके सम्मुख है, आप इन चार ऑप्शन में से सही उत्तर का चयन करें। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था और टीपू सुल्तान ने भरसक प्रयास किया था कि मैसूर से अंग्रेजों को बाहर रखे, लेकिन अंततः 1799 में उसकी मृत्यु हो गई और इस प्रकार अंग्रेजों ने चतुर्थ मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान को पराजित कर और मैसूर को हथिया लिया। तो मित्रों, इस महत्वपूर्ण 21 प्रश्नों को आज हमने सॉल्व किया। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लें, ये प्रश्न परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब अगले वीडियो में मिलेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।